हेलो दोस्तों, welcome to our channel today box office. बात करने वाले हैं तीन मूवीज़ का कलेक्शन को लेकर। इसमें से दो मूवी है Box Office मतलब थिएटर का और एक है ओटीटी का कलेक्शन। हाँ दोस्तों, इन तीन मूवीज़ को लेकर बात करेंगे। अगर आप लोग हमारे चैनल में पहली बार आए हैं, नए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा तो। हम लोग इन तीन मूवीज़ को लेकर बात करेंगे, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोग को बता देता हूँ, हम लोग डे बाई डे अपडेट करते हैं Box Office का। हाँ दोस्तों, पहले बात करते हैं wonder women 1984 को लेकर। इस मूवी का बजट है 200 मिलियन यूएस डॉलर। इस मूवी ने अपने फर्स्ट डे में एक ताबड़तोड़ कलेक्शन किया है। इंडिया के बाहर वर्ल्ड वाइड में भी इस मूवी को रिलीज़ किया गया और ये मूवी बहुत ही अच्छा कलेक्शन कर रही है। अपने फर्स्ट डे में इस मूवी ने इंडिया से कलेक्शन किया है four crore and forty two lakhs, जहां पर इस मूवी का अभी तक टोटल वर्ल्ड वाइड जो ग्रोस कलेक्शन है वो है thirty eight point two million US dollar, जो बहुत ही अच्छा कलेक्शन है। हाँ दोस्तों, इस टाइम जहां पर लॉकडाउन चल रहा है, बहुत जगह में तो थिएटर खुले ही नहीं। हाँ दोस्तों, फिर भी इस मूवी ने एक ताबड़तोड़ कलेक्शन किया है। आप बात करते हैं coolie no 1 को लेकर। इस मूवी का बजट है फिफ्टी करोड़ रुपीस। लीड रोल में है Varun Dhawan सर। हाँ दोस्तों, आप लोग को बता देता हूँ, ये ओटीटी पे रिलीज हुआ। ओटीटी में अमेजॉन प्राइम वीडियो ने इस मूवी को खरीदा है 137 करोड़ से, क्योंकि इस मूवी का जो डिजिटल राइट है वो अमेजॉन प्राइम वीडियो को ही बेचा गया था। हाँ दोस्तों, अगर बात किया जाए इस मूवी का फर्स्ट डे का कलेक्शन को लेकर, अपने फर्स्ट डे में इस मूवी ने एड वगैरह से जो कलेक्शन किया है वो है ट्वेंटी करोड़ से ज़्यादा कलेक्शन। हाँ दोस्तों, ट्वेंटी करोड़ प्लस कलेक्शन किया है। अभी तक रियल डाटा सामने नहीं आया क्योंकि अमेजॉन प्राइम वीडियो ने अभी तक कोई ऑफिशियल डाटा नहीं दिया। हाँ दोस्तों, लेकिन लगभग इस मूवी ट्वेंटी करोड़ से ज़्यादा कलेक्शन ही कर रही है अपने फर्स्ट डे में। तो आप लोग अगर वंडर वुमेन या coolie no 1 देखें तो प्लीज़ कमेंट करके बता सकते हैं इन दोनों मूवीज़ में बेस्ट मूवी कौन सा है। आप बात करते हैं solobrathukesobetter. हाँ दोस्तों, ये तेलुगु स्टेट से है, तेलुगु फिल्म है। हाँ दोस्तों, इस मूवी का जो कलेक्शन है वो बहुत ही अच्छा है। आप लोग को बता देता हूँ, लॉकडाउन के बाद ये फर्स्ट मूवी है जो बिग बजट वाली मूवी है और सुपरस्टार्स का मूवी है। हाँ दोस्तों, इस मूवी का बजट है ट्वेंटी फाइव करोड़ रुपीस। लीड रोल में है साई धरम तेज सर। हाँ हाँ दोस्तों, आप लोग को बता देता हूँ, जब ये मूवी रिलीज हुआ बहुत दर्शक बता रहे थे कि ये मूवी ज़्यादा कलेक्शन नहीं करेगा, लेकिन आप लोगों को बता देता हूँ सेवेंटी फाइव परसेंट इस मूवी का ऑक्यूपेंसी है। हाँ दोस्तों, मतलब हंड्रेड परसेंट में सेवेंटी फाइव परसेंट टिकट बिका गया है, जो एक बढ़िया कलेक्शन है। हाँ दोस्तों, क्रिसमस के महीने में ये मूवी रिलीज़ हुआ और मूवी बहुत ही अच्छा हुआ है। अपने फर्स्ट डे में इस मूवी ने ए पी एन टी एस मतलब आंध्र प्रदेश और तेलंगाना स्टेट से इस मूवी ने कमाई किया है सेवन करोड़ रुपीस, जो एक शानदार कलेक्शन है। आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं इन तीन टेन तीन मूवीज़ में बेस्ट मूवी कौन सा है। हमें लगता है सबसे अच्छा मूवी हुआ है solobrathukesobetter. हाँ दोस्तों, इस मूवी को ही दर्शकों ने ज़्यादा पसंद किया। और आप लोगों को बता दो, coolie no 1 और wonder women 1984 ये दो मूवी भी अच्छा हुआ है। इस मूवी का रिस्पांस भी बहुत ही अच्छा है। तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए। हम हमेशा से चाहते हैं डे बाई डे आप लोगों को अपडेट करते रहते हैं। धन्यवाद।